नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सबका हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम सीखेंगे कि हम अपने मोबाइल से जो आयकर गणना प्रपत्र है या कि इनकम टैक्स कैसे कैलकुलेट करें। तो बहुत ही आसान प्रक्रिया है फ्रेंड्स। सबसे पहले हमें अपने गूगल के क्रोम ब्राउज़र में जाकर हमें सबसे पहले जी ए पचपन को डाउनलोड कर लेना है। इसके बाद सेकंड काम हमें ये करना है कि हमें अपने प्ले स्टोर में जाना है और यहाँ पर एक ऐप को इंस्टॉल करना है जिसका नाम है डब्ल्यू पी एस ऑफिस। तो ये जो सेकंड नंबर की ऐप नज़र आ रही है W P S office P D F word sheet, इसको हमें इंस्टॉल कर लेना है। चूँकि मैंने इसको इंस्टॉल कर रखा है कर रखा है इसलिए यहाँ पर इसका ओपन का ऑप्शन आ रहा है। अब फ्रेंड्स, तीसरा काम हमें ये करना है कि हमें वापस अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और यहाँ पर एक हमें साइट को सर्च करना है जिसका नाम है फॉन्ट्स वेब टूल करके हम सर्च करेंगे तो जो सबसे ऊपर वाला जो हमारे सामने वेबसाइट खुलेगी fonts dot web tool hub dot com, इसको हमें ओपन कर लेना है। यहाँ से हमें फॉन्ट फ्रेंड्स दो प्रकार के फॉन्ट्स को डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पर दोनों फॉन्ट्स आपको नज़र आ जाएंगे, एक तो है कुर्ती देव टेन और एक है देवलेस टेन। या तो आप इस साइट के अंदर जाकर इनको इंस्टॉल कर लो, या यहाँ पर हमें सबसे पहले जैसे कुर्ती देव टेन को डाउनलोड करना है तो हम इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हमें इसको डाउनलोड पर क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लेना है। जैसे मैं यहाँ पर दो चार तीन, यहाँ पर ये कैप्चा आएगा, इस कैप्चे को भर लेना है और इसके बाद हम इसको डाउनलोड कर लेंगे। इसी प्रकार हमें दूसरा जो है देवलेस टेन, इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारे सामने डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा। तो हम डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो कैप्चा है वो दो सौ इक्यासी है, टू वन टू एट वन, तो इसको भरकर हम इसको सबमिट करेंगे तो यहाँ पर ये डाउनलोड हो जाएगा। अब फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें अपने फाइल मैनेजर में जाना है। फाइल मैनेजर में जाके यहाँ पर हमने जो डाउनलोड किए हैं दोनों, ये दोनों प्रकार के देवलेस टेन और ये यहाँ पर आपको नज़र आ जाएंगे देवलेस टेन और कुर्ती देव टेन। फ्रेंड्स, इनको यहाँ पर हमें सेलेक्ट करके इनको मूव कर लेना है और इंटरनल स्टोरेज के अंदर एक फॉन्ट्स का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। चूँकि हम W P S office download करेंगे तो यहाँ पर फॉन्ट्स का ऑप्शन आएगा, यहाँ पर जाकर हम इनको पेस्ट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर पेस्ट करने के बाद अब हम वापस अपने क्रोम ब्राउज़र में जाएंगे और यहाँ पर एक साइट सर्च करेंगे जिसका नाम है आर एस एस राष्ट्रीय। ये राष्ट्रीय शिक्षक संघ की एक साइट है। यहाँ पर जाकर फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें ऑप्शन नज़र आ जाएगा आयकर का। या आप इस साइट को ओपन करके भी इसको देख सकते हो और यहाँ पर आयकर का जो ऑप्शन है सीधे इस पर क्लिक करके भी हम, क्योंकि हमें आयकर गणना प्रपत्र डाउनलोड करना है तो जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर जो आयकर गणना प्रपत्र वित्तीय वर्ष 2023-24 के ऑप्शन हमारे नाम सामने नजर आएगा। अब यहाँ पर जो पहला वाला ऑप्शन है आयकर गणना प्रपत्र वित्तीय वर्ष 2023-24, ये एक्सेल फॉर्मेट में हमारे सामने आ जाएगा। अब हमें इसको यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। अब फ्रेंड्स इसको हमें ओपन कर लेना है। जैसे हम ओपन पर क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार के ऑप्शन हमारे सामने आएंगे। अब हमें इसे डब्ल्यू पी एस ऑफिस में इसको खोलना है। तो जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये ओपन होने में थोड़ा समय लेगा। इसके बाद ये यहाँ पर ओपन हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हमारे सामने जो हिंदी में ये फॉन्ट्स एकदम सही आ रहे हैं, क्योंकि हमने जो दो कृतिदेव टेन और देवलेस टेन को डाउनलोड कर रखा था, इसलिए यहाँ पर ये हिंदी में नज़र आ रहा है। अगर हम इसको वहाँ डाउनलोड नहीं करते फॉन्ट्स तो यहाँ पर ये जो लैंग्वेज है वो अलग ही आती, जिसको हम काम में नहीं ले सकते थे, हमें साफ दिखाई नहीं देता, समझ में नहीं आता। अब फ्रेंड्स यहाँ पर जो एडिट का ऑप्शन है इस पर हमें क्लिक कर लेना है ताकि हम इसमें एडिट कर सकें। अब एडिट करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर ये जो सबसे ऊपर मास्टर का ऑप्शन नज़र आ रहा है, यहाँ पर कुछ अलग ऑप्शन है। सबसे पहले मास्टर, जी ए पचपन, डिडक्शन, इस प्रकार के ऑप्शन हमारे सामने हैं। तो सबसे पहले हमें मास्टर के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। अब फ्रेंड्स यहाँ पर क्लिक करने के बाद हमें इसमें अपना जो मास्टर डाटा है उसको भर लेना है। फ्रेंड्स यहाँ पर हमें अब जो सबसे नीचे राइट साइड में जो ऑप्शन है वहाँ पर क्लिक करने पर इस प्रकार का कीबोर्ड हमारे सामने ओपन हो जाएगा। अब फ्रेंड्स सबसे पहले हमें डबल क्लिक करना है। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करके स्कूल का नाम चेंज कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर स्कूल का नाम मान लो एक्स वाई जेड स्कूल लिख लेता हूँ, एक्स वाई जेड, या यहाँ पर हम कुछ भी लिख सकते हैं। हम एक्स वाई जेड लिख कर भी अपना काम चला लेते हैं, या यहाँ पर लिख दीजिए जसोल, कोई स्कूल का नाम जसोल है, ये हमने यहाँ पर लिख लिया। जैसे हम एंटर करेंगे तो यहाँ पर स्कूल का नाम आ गया। अब फ्रेंड्स कार्मिक का नाम यहाँ पर चंद्र प्रकाश कुर्मी लिखा है, क्योंकि इन्होंने इस जो सॉफ्टवेयर को डेवलप किया है। यहाँ पर आप अपना नाम कुछ भी लिख सकते हो, जैसे कि मैं यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर दिनेश लिख लेता हूँ और राइट पर क्लिक कर लेता हूँ। अब फ्रेंड्स अगला ऑप्शन है लेवल। यहाँ से हमें लेवल पर क्लिक करेंगे तो हम यहाँ पर अपना लेवल जो पे लेवल है वो सिलेक्ट कर लेते हैं। जैसे मैं एल ट्वेल्व कर लेता हूँ। इसके बाद फ्रेंड्स पेन नंबर भरना है, एस आई नंबर भरना है। अब आप एस आई कटौती कितनी कराते हैं, यहाँ पर जैसे मैं पाँच हज़ार करवाता हूँ तो मैं यहाँ पर पाँच हज़ार लिख लेता हूँ। अब मार्च 2023 का जो मूल वेतन है वो यहाँ पर हमें फिलअप कर लेना है। तो मार्च 2023 में फ्रेंड्स जो भी मूल वेतन है हम इस पर क्लिक करके इसको भर लेते हैं। जैसे कि मेरा मार्च का मूल वेतन था उनपचास हज़ार नौ सौ था, तो यहाँ पर मैंने उनपचास नौ सौ कर दिया। फ्रेंड्स यह ध्यान देने योग्य बात है कि मैं मार्च 2023 का मूल वेतन यहाँ पर भरना है, वर्तमान का नहीं, मार्च 2023 का, क्योंकि उसके बाद जुलाई में इंक्रीमेंट लग जाता है। तो यहाँ पर मैं मार्च 2023 का मूल वेतन भरना है और राइट पर क्लिक कर लेना है। तो यस कर दीजिए, अन्यथा नो रहने दीजिए। समर्पित वेतन अगर आपने लिया है तो यहाँ पर यस, अन्यथा नो कर दीजिए। जैसे मैं यहाँ पर एनपीएस का एम्प्लॉय हूँ तो यहाँ पर यस कर दिया। समर्पित वेतन नहीं लिया है तो यहाँ पर नो कर देंगे। एलआईसी प्रीमियम अगर आप पेमेंट से कटवाते हैं तो यहाँ पर जो भी आप भरना चाहते हैं लिख लीजिए। चूँकि मेरा कोई पेमेंट एल I का पेमेंट से नहीं कटता है तो इसलिए मैं यहाँ इसको हटा देता हूँ। अब क्या आपको पीडी हेड से वेतन मिलता है तो यहाँ पर नहीं, नो आएगा। वरिष्ठ कर्मचारी हैं तो यहाँ पर हम नो कर देंगे। और डीडीओ का नाम, आपके डीडीओ का जो भी नाम है वो यहाँ से आप फिलअप कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर एग्जांपल के तौर पर लिख देता हूँ रमेश, मेरे डीडीओ का नाम है तो मैंने यहाँ पर रमेश कर दिया। कार्मिक का पद, जैसे मेरा लेक्चरर है तो यहाँ पर लेक्चरर ने दिया। आप जो भी है टीचर, वरिष्ठ अध्यापक है तो यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। सेवा कैडर, चूँकि लेक्चरर का सेडक जो सेवा कैडर होता है वो स्टेट सर्विस होता है तो यहाँ पर मैंने स्टेट सर्विस कर दिया। अगर आपका कुछ और है तो यहाँ पर सबऑर्डिनेट कर सकते हैं, टीचर है तो सबऑर्डिनेट कर सकते हैं। बैंक खाता संख्या यहाँ पर आप भर सकते हैं, जीपीएफ, मोबाइल नंबर यहाँ पर अपना भर दीजिए। एचआरए की जो रेट है वो यहाँ पर नौ प्रतिशत लिखी हुई है। अगर आपको बोनस मिला है तो यस कर दीजिए, नहीं तो नो रहने दीजिए। चूँकि मुझे यहाँ पर बोनस नहीं मिलता है तो मैं यहाँ पर नो कर देता हूँ। सामूहिक दुर्घटना बीमा आपने जो भी कटा है सात सौ, चौदह सौ, इक्कीस सौ, चूँकि मैंने सात सौ कटा है तो मैं यहाँ पर सात सौ कर देता हूँ। हितकारी निधि कटौती यस रहने देते हैं और शहरी क्षतिपूर्ति बटा यहाँ पर एन ए। तो फ्रेंड्स ये करने के बाद अब हम अगला ऑप्शन आता है जी ए पचपन का। तो हम अब जी ए पचपन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो लगभग फ्रेंड्स हमारा जो ये जी ए पचपन लोग कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पर हम कुछ चीज़ें मैनुअली सेलेक्ट भर लेते हैं। जैसे कि अगर जी ए आप जी पी एफ दो हज़ार चार के कर्मचारी हैं तो आप कितना मतलब जी पी एफ कटवाते हैं वो यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। चूँकि मेरा मिनिमम अट्ठाईस सौ पचासी कटता है तो मैं यहाँ पर अट्ठाईस सौ पचास रहने देता हूँ। ऐसे ही यहाँ पर मैंने पाँच हज़ार पहले सेलेक्ट की थी, आर जी से आ गया। इसके अलावा फ्रेंड्स अब income tax, जैसे कि मैं हर महीने पाँच हज़ार का income tax कटवाता हूँ तो यहाँ पर मैंने पाँच हज़ार मैनुअली कर दिया तो सब जगह पाँच हज़ार हो गया। अब फ्रेंड्स ये हमारा जो जी ए पचपन है वो लगभग तैयार हो चुका है। अब यहाँ पर अदर डिडक्शन में अगर आपके कुछ हैं तो यहाँ पर इसको फिलअप कर लीजिए। जैसे कि आप एल आई सी या पी एल आई जो भी सुकन्या समृद्धि योजना या ई एल एस एस जो भी कटवाते हैं वो यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स ऊपर हम देखते हैं तो यहाँ पर दो प्रकार के ऑप्शन हमारे सामने हैं, न्यू टैक्स रिजीम और ओल्ड टैक्स रिजीम। तो देखते हैं किसमें ज़्यादा टैक्स बनता है। सबसे पहले हम न्यू टैक्स रिजीम पर जैसे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमारे सामने इस प्रकार का पेज खुलता है। तो फ्रेंड्स सबसे नीचे आते हैं तो यहाँ पर हम देखते हैं कि यहाँ पर हमारा पेमेंट न्यू टैक्स रिजीम में बन रहा है छियालीस हज़ार और छियालीस रुपये और यहाँ पर साठ हज़ार हमने कटवा दिया था। ऑल टैक्स रिजीम में हम देखते हैं कितना टैक्स बनता है। ऑल टैक्स रिजीम में फ्रेंड्स हम नीचे जाकर देखते हैं तो यहाँ पर हमारा टैक्स बन रहा है इकहत्तर हज़ार नौ सौ सत्तानवे रुपये, यानी कि साठ हज़ार कटवाने के बाद भी हमारा ग्यारह हज़ार नौ सौ सत्तानवे और जमा करवाना है। और यहीं पर अपन न्यू टैक्स रिजीम में देखें तो यहाँ पर छियालीस हज़ार और छियालीस ही बन रहा है, जो कि साठ हज़ार कट चुके हैं, तो उल्टा हमारे तेरह हज़ार नौ सौ चौवन रिफंड है। तो यहाँ पर हम तेरह हज़ार ज़्यादा रिफंड हो रहा है, तो यहाँ पर हम जी पचपन में वापस जा सक जा कर के जो ये हम कटौती पाँच पाँच हज़ार कर रहे हैं इसको हम यहाँ से हटा देंगे। तो यहाँ पर हम इसको जैसे ही हटाएंगे, अब देखते हैं वापस न्यू टैक्स रिजीम में जाकर, तो यहाँ पर एक हज़ार छियालीस रुपये हमारा बकाया दिखा रहा है। तो वापस हम जी पचपन में जाएंगे और यहाँ पर दिसंबर के महीने में हम यहाँ पर पंद्रह सौ रुपये की एंट्री कर देते हैं, क्योंकि लगभग इतना कम पड़ रहा है। तो यहाँ पर हम इसकी एंट्री करेंगे। अब तीनों महीनों में आ गए, जनवरी फरवरी में हमें कटवाने की ज़रूरत नहीं है, तो यहाँ से हम इसको हटा देंगे। अब फ्रेंड्स हम अपने जी न्यू टैक्स रिजीम में जाकर देखते हैं, तो यहाँ पर चार सौ चौवन रुपये हमारा रिफंड हो रहा है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल ही आसान तरीके से हमने अपना जो मास्टर डाटा है उसको फिलअप किया, उसके बाद में जी पचपन में कुछ मैनुअल एंट्रीज़ की, उसके बाद में हम न्यू टैक्स रिजीम और अल्ट टैक्स रिजीम में अपना जो टैक्स देखा, तो उसके हिसाब से हमें न्यू टैक्स रिजीम में अपना जो टैक्स कम नज़र आया, तो हम यहाँ पर न्यू टैक्स रिजीम को ही चुनेंगे। इसके बाद ये हमारा जो आयकर गणना प्रपत्र है वो पूरी तरह से तैयार हो चुका है। यहाँ से आप जो सब कुछ कैलकुलेट करके देख सकते हैं कि आपका जो गणना किस प्रकार से हुई है। अब फ्रेंड्स इसको हम अपने सीधे यहाँ से अपने डीडीओ को सेंड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मैं अपने चैनल पर इसी प्रकार के वीडियो बनाकर आपके लिए लाता रहता हूँ। इसी के साथ इजाज़त दीजिए, धन्यवाद।